nitish Kumar के जितने भी करीबी हैं, जितने भी नवरत्न हैं या उनके आसपास जो भी चीज़ें हैं, उन सब किसी के ऊपर एक प्रेशर डाल करके कि आप इधर से उधर करेंगे तो देखिए जिस तरीके से arvindkejriwal को jail भेजा गया, hementsoren भी jail में रह करके आ चुके हैं।
हम्म।
राधाचरण सेठ तो आज इनका जो है सब मामला जो है खुलता नजर आया, लेकिन इससे पहले से भी लगातार जो है बिहार vidhansabha का सत्र शुरू होने से पहले से ही, ठीक तीन चार दिन पहले से संजीव हंस का भी जो मामला था वो गरमाया हुआ था।
हाँ।
तो ऐसी स्थिति में देखिए कि किस तरीके से nitish Kumar को हर तरफ से जो है एक तरीके से घेरने की कोशिश जो है वो केंद्र के द्वारा की जा रही है।
जी।
nitish Kumar का फिक्स नहीं रहता है।
वो कभी इधर तो कभी उधर जाकर सरकार चलाते हैं।
नीतीश बिल्कुल, और चुनाव आ रहे हैं, कुछ कह नहीं सकते हैं कि nitish Kumar इधर रहेंगे कि उधर रहेंगे। एक लाख करोड़ का जो है बजट मांगने की कोशिश थी और यहाँ पर लगभग साठ हजार करोड़ का बजट मिला है, तो इसमें अभी भी चालीस हजार करोड़ रुपए कम है।
हाँ। बिल्कुल।
लेकिन अगर nitish Kumar के ऊपर इस तरीके से दबाव नहीं बनाया जाता तो शायद nitish Kumar मीडिया में ये भी कह सकते थे कि देखिए जो बजट है वो कम है और मुख्यमंत्री को jail में जाना अब कोई बड़ी बात नहीं है। मानसी, आप देख चुकी हैं, अभी भी दिल्ली के दिल्ली के सीएम अभी भी jail में हैं।
हम्म। बिल्कुल, दिल्ली, हाँ।
तो ऐसी स्थिति में हर तरफ से जो है दबाव बनाने की कोशिश nitish Kumar पर है। और ये ईडी के जितने भी छापे हैं मानसी, ये बिल्कुल राजनीतिक ही नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से चुनाव की जो संभावनाएं हैं वो जल्दी-जल्दी दिख रही हैं।
nitish Kumar के करीबियों के यहाँ ईडी लगातार शिकंजा कस रही है। राधा चरण सेठ जो कि जदयू से एमएलसी हैं, उनके यहाँ भी ईडी ने शिकंजा कसा है और लगभग 350 करोड़ की संपत्ति जब्त कर ली जाएगी। ऐसे में आईएएस अधिकारी संजीव हंस भी हैं, उनके यहाँ भी ईडी छापेमारी कर रही थी। तो nitish Kumar के सभी करीबियों के यहाँ ईडी का छापा है। ऐसे में मुख्यमंत्री क्या कर सकते हैं? आशीष, क्या लगता है मुख्यमंत्री क्या कर सकते हैं?
नहीं देखिए मानसी, सबसे पहले तो दर्शकों को ये बता दें कि nitish Kumar के करीबियों पर जो दबिश बढ़ रही है, ईडी की जो प्रवर्तन निदेशालय है वो जो है लगातार शिकंजा कसता दिखाई दे रहा है।
जी।
सबसे पहले nitish Kumar के करीबी हैं, नवरत्नों में से एक माने जाते हैं संजीव हंस, तो उनको जो है ये रेप के आरोपी भी हैं, रूपसपुर थाना में इनके खिलाफ रेप का मामला भी जो है वो चल रहा है।
हम्म।
तो देखिए कि किस तरीके से nitish Kumar के ये करीबी हैं और इनके ऊपर भी इनके चार ठिकानों पर जो है रेड हुआ।
हाँ।
फिर उसके ठीक बाद इन्हीं के एक मित्र हैं गुलाब यादव, जो कि पूर्व जो है विधायक रहे हैं और इससे पहले वो जो बहुजन समाजवादी पार्टी है मायावती की, उससे भी जो है चुनाव लड़ चुके हैं, फिलहाल उसी पार्टी में हैं।
जी। हम्म।
तो ऐसी स्थिति में मानसी, राधाचरण सेठ तो आज इनका जो है सब मामला जो है खुलता नजर आया। लेकिन इससे पहले से भी लगातार जो है बिहार vidhansabha का सत्र शुरू होने से पहले से ही, ठीक तीन चार दिन पहले से संजीव हंस का भी जो मामला था वो गरमाया हुआ था।
हाँ।
तो ऐसी स्थिति में देखिए कि किस तरीके से nitish Kumar को हर तरफ से जो है एक तरीके से घेरने की कोशिश जो है वो केंद्र के द्वारा की जा रही है।
जी। लेकिन क्या आशीष, क्या लगता है कि केंद्र के द्वारा nitish Kumar को घेरने की कोशिश की जा रही है, तो क्या ये जानकर की जा रही है? और अगर जानकर की जा रही है तो ऐसा केंद्र क्यों करेगी, क्योंकि अभी तो साथ में मिलकर दोनों सरकार चला रहे हैं।
नहीं देखिए, बात बिल्कुल सही है मानसी, लेकिन इस चीज को समझिए कि nitish Kumar का फिक्स नहीं रहता है।
वो कभी इधर तो कभी उधर जाकर सरकार चलाते हैं।
nitish बिल्कुल, और चुनाव आ रहे हैं, कुछ कह नहीं सकते हैं कि nitish Kumar इधर रहेंगे कि उधर रहेंगे। और ऐसे में जब भी nitish Kumar इस तरीके की कोशिश करेंगे, क्योंकि देखिए केंद्र सरकार जो है वो फिलहाल लंगड़ी है और उसको दो बैसाखियों की ज़रूरत है, एक चंद्रबाबू नायडू की जो सोलह सांसद हैं वो और nitish Kumar के जो बारह सांसद हैं वो।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसी स्थिति में nitish Kumar नायडू जी का तो एक तरीके से आप स्थिर मान सकते हैं, लेकिन nitish Kumar जिस तरीके से पलटी मारते हैं तो उसका जैसे आप जानती हैं ना कि दाएं हाथ से काम करे तो बाएं हाथ को भी पता ना लगे, तो ये स्थिति है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ऐसे में nitish Kumar कहीं इधर उधर नहीं कर दें, इसको लेकर के nitish Kumar को चौतरफा घेरने की कोशिश जो है, एक दबाव बनाने की कोशिश जो है वो भारतीय जनता पार्टी की ओर से की जा रही है। और देखिए कि किस तरीके से संजीव हंस, फिर उसके बाद गुलाब यादव, फिर उसके बाद SP Singla company, SP Singla company का जो हेडक्वार्टर है वो पंचकुला में है, हरियाणा में।
जी।
और बिहार में मानसी करोड़ों का प्रोजेक्ट इस कंपनी को जो है मिला हुआ है, जितना भी ब्रिज रोड वगैरह बनाने का काम है करोड़ों का।
जी।
और आगवानी घाट पर पिछले साल एक पुल गिरा था जो कि निर्माणाधीन था, वो पुल जो है वो भी एसपी सिंगला कंपनी बना रही थी। तो ऐसी स्थिति में nitish Kumar के जितने भी करीबी हैं, जितने भी नवरत्न हैं या उनके आसपास जो भी चीज़ें हैं, उन सब किसी के ऊपर एक प्रेशर डाल करके कि आप इधर से उधर करेंगे तो देखिए जिस तरीके से arvindkejriwal को jail भेजा गया, hementsoren भी jail में रह करके आ चुके हैं, तो फिर दर्शक इस बात से चौंके नहीं कि nitish Kumar भी jail में जा सकते हैं क्या।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
देखिए मुख्यमंत्री को jail में जाना अब कोई बड़ी बात नहीं है मानसी, आप देख चुकी हैं, अभी भी दिल्ली के दिल्ली के सीएम अभी भी jail में हैं।
हम्म। बिल्कुल, दिल्ली, हाँ।
तो ऐसी स्थिति में हर तरफ से जो है दबाव बनाने की कोशिश nitish Kumar पर है। और इसी वजह से देखिए जब बजट आया तो किस तरीके से विपक्ष जो है वो आवाज़ उठाती रही लगातार कि nitish Kumar को झुनझुना थमा दिया गया।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
लेकिन nitish Kumar कैसे बोलें कि हम तो खुश हैं ही। देखिए अंठावन हज़ार आठ सौ नौ सौ करोड़ के आसपास जो है ये टोटल बजट जो है बिहार को मिला है।
वो बिहार को मिला है।
तो लेकिन सबसे बड़ी बात है कि मानसी जो विशेष पैकेज की ही बात की जा रही थी, देखिए विशेष राज्य का दर्जा तो बीजेपी बोल दी कि नहीं मिलेगा, काफ़ी सारी चीज़ें भी बताई गई, उसमें नियमावली जो है उसमें बिहार जो है वो फिट नहीं बैठता है, पठारी क्षेत्र और बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती हैं।
हाँ, विशेष राज्य के दर्जा। हाँ।
लेकिन एक लाख करोड़ का जो है बजट मांगने की कोशिश थी और यहाँ पर लगभग साठ हज़ार करोड़ का बजट मिला है, तो इसमें अभी भी चालीस हज़ार करोड़ रुपए कम है।
हाँ। बिल्कुल।
लेकिन अगर nitish Kumar के ऊपर इस तरीके से दबाव नहीं बनाया जाता तो शायद nitish Kumar मीडिया में ये भी कह सकते थे कि देखिए जो बजट है वो कम है, अभी भी हमें और मिलना चाहिए था। तो एक तरीके से दबाव बना करके nitish Kumar को घेरने की कोशिश है।
हम्म।
और देखिए इधर विपक्ष ने भी कह दिया कि ये सरकार बचाओ बजट है। तो ऐसी स्थिति में देखिए nitish Kumar को अपने कंट्रोल में करने के लिए केंद्र सरकार हर तरफ से जो है वो फिलहाल लगी हुई नजर आ रही है।
हम्म। तो यानी ये सारा कुछ nitish Kumar के साथ जानकर किया जा रहा है ताकि इसका जो मुनाफा है वो 2025 के vidhansabha चुनाव में मिल जाए।
अच्छा, आप ही बताइए मानसी कि ईडी सीबीआई का जो रेड पड़ता है, आपको क्या लगता है केंद्र सरकार का हस्तक्षेप नहीं होता है उसमें?
बिल्कुल बिल्कुल, लोग कहते हैं कि ईडी सीबीआई जो है वो मोदी सरकार के कहने पर ही चलते हैं।
बिना अरे लोग क्या कहते हैं मानसी, सरकारें जो पहले रही हैं वो भी कहती हैं कि इशारों पर चलता था, यानी उनकी भी सरकारें होंगी तो उन्होंने चलाया होगा ना अपने इशारे पे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे में ये बात तो स्पष्ट है कि ईडी सीबीआई जो है वो केंद्र के इशारे पे ही चल रही है। तो अगर nitish Kumar के करीबियों पर अगर दबिश बढ़ाई जा रही है तो इससे तो साफ स्पष्ट दिखता है ना कि मंशा क्या है, समझ में आ रहा है।
तो क्या लगता है nitish Kumar फिर से पलटी मार देंगे क्या ये सब के ये इन सारी चीजों से उब कर?
नहीं देखिए, nitish Kumar पलटी क्या मारेंगे मानसी, लेकिन अगर nitish Kumar पलटी मारेंगे तो इतना जरूर ध्यान में रखिएगा कि बहुत तरीके से बीजेपी जो है वो सांसदों को तोड़ने की कोशिश कर सकती है। देखिए केंद्र में ललन सिंह मंत्री हैं, ऐसा भी हो सकता है कि ललन सिंह को लेकर के और 12 सांसदों को बीजेपी अपने में मिला ले। तो जोड़ तोड़ की राजनीति तो बीजेपी की शुरू से ही रही है, तो यहाँ पर ये कोई बड़ी बात नहीं है और nitish Kumar भी इस चीज़ को समझ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसमें दूसरी एक और बात है मानसी की, देखिए झारखंड में ठीक कुछ ही महीने में चुनाव होने वाला है, ठीक है, और nitish Kumar चाह रहे थे कि एक थर्ड फ्रंट क्रिएट किया जाए, जैसे कि एक तो बीजेपी है और दूसरा जो है झारखंड मुक्ति मोर्चा है, hementsoren की पार्टी कांग्रेस वगैरह सब साथ में है।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो ऐसे में nitish Kumar थर्ड फ्रंट बनाने की बात कर रहे थे, कई बड़े नेताओं से उनकी मुलाकात भी हुई थी।
हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि nitish Kumar का जो ये दांव पेच था, इससे बीजेपी को वहां नुकसान होता, क्योंकि बीजेपी का वोट बैंक दो भाग में बढ़ जाता, एक nitish Kumar के और एक बीजेपी गुट में, और इससे झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस को बड़ी बढ़त मिलती।
बिल्कुल। बीजेपी।
इसी को लेकर के जो है nitish Kumar पर एक बड़ी दबाव बनाने की जो है कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। की जा रही है।
ये ईडी के जितने भी छापे हैं मानसी, ये बिल्कुल राजनीतिक ही नजर आ रहे हैं, जिस तरीके से चुनाव की जो संभावनाएं हैं वो जल्दी-जल्दी दिख रही हैं।
अच्छा, तो यानी जो चुनाव की जो संभावना आपने कहा जल्दी जल्दी दिख रही है, तो क्या चुनाव जल्दी हो जाएंगे ऐसे में?
नहीं, चुनाव तो जल्दी करवाने की बात की जा रही थी, लेकिन फिलहाल जो nitish Kumar का कामकाज है इसको देख करके नहीं लग रहा है कि nitish Kumar मध्यवर्ती चुनाव करवाने के पक्ष में है, क्योंकि देखिए बहुत सारे कामों को लेकर के जो अधिकारी हैं उन सब की खिंचाई हो रही है कि जल्दी जल्दी करिए। आपने देखा होगा पिछले जब ये मरीन ड्राइव के फेज टू का उद्घाटन हो रहा था, उस दौरान भी उन्होंने पैर पकड़ने जा रहे थे वो इंजीनियर का कि जल्दी जल्दी कर लीजिए।
बिल्कुल। हाँ, कि जो भी काम है उसको जल्दी पूरा
तो आप देखिए तो ऐसे में यही लगता है कि मध्यवर्ती चुनाव तो शायद नहीं हो, लेकिन अगले चुनाव जब होंगे उससे पहले nitish Kumar पलटी नहीं मारे, केंद्र की सरकार को नुकसान नहीं हो, इसको लेकर के narendramodi और उनकी सरकार जो है वो दबिश बढ़ाने की कोशिश ईडी के माध्यम से कर रही है।
कर रही है। तो ऐसे में nitish Kumar के करीबियों के यहाँ ईडी को भेजना, ये केंद्र सरकार की तरफ से दबिश बनाने की कोशिश की जा रही है ताकि nitish Kumar को दबा के रखे और nitish Kumar 25 में पलटी नहीं मारे। क्योंकि जिस तरीके से nitish Kumar की छवि है कि वो सरकारें बदल लेते हैं, वो पलटी मार मार कर सरकार बदल लेते हैं, ऐसे में ये जानकर किया जा रहा है ताकि nitish Kumar के ऊपर एक दबिश बनी रहे और एक कह सकते हैं उसको कि दबाव रहे उस, ताकि उसके बाद जो nitish Kumar है वो 2025 में कुछ भी नहीं कर पाए और सरकार 2025 में साथ में ही चले। हालांकि जो भी होगा वो आपको ज़रूर पता चलेगा। तब तक के लिए बने रहें एनबीसी 24 पर। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।